Hello everyone, my self is Dr. Lakshmi Sharma अगर आपको लंबे समय से constipation की problem है आप लंबे समय से आपका बेट साफ नहीं हो पा रहा है या आपको chronic constipation की problem है या acute constipation की problem है जिसके काण आपको stool pass करने में काफी difficulties होती है इवन आपका stool काफी dry होता है, hard होता है या आपके irregular bowel movement होते रहते हैं आपको regular stool pass out करने में काफी difficulties होती है तो इन सब problems के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे साथ ही हम जानेंगे कि ये constipation क्या होता है इसके क्या क्या causes होते हैं साथ ही आप constipation की problem को कैसे naturally manage कर सकते हैं इसके अलावा मैं यहाँ पर आपको तीन ऐसी homeopathic mother tincture बताओंगी जो कि आपके constipation की problem को complete क्यों करने में काफी helpful है और साथ ही इन सभी mother tincture को आप इस्तिमाल करके अपनी constipation की problem को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं अगर आपको सुबह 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 पेट साफ ना होने की problem भी होती है तो आप इन सभी mother tincture का इस्तिमाल करके अपनी constipation की problem को पूरी तरह से खतम कर सकते हैं यह सभी mother tincture क्या है इसके अलावा constipation की सभी problems की बारे में हमने detail में बात करेंगे इसके पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पन्नाय हैं यह वीडियो को पहली बार देख रहा है तो बैल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें लेकिन अभी अभी सद्धन से ऐसा हो गया कि आपका बीक में थ्री टाइम से उससे भी कम वावेल मुवमेंट हो रहा है तो इस कंडिशन को हम constipation की problem कहते हैं constipation के पीछे बहुत सारे कारण होते हैं सबसे पहले इसका कारण होता है कि अगर आप सही तरीके से अपनी डाइट में इसके प्राइट से बनी हुई चीज़ें ज्यादा खाते हैं और आप प्रॉसेश फूड का अगर आप ज्यादा स्तिमाल करते हैं तो इसके कारण भी आपको constipation की problem हो सकती है दूसरा कार्ड होता है दोस्तों कि अगर आप अपनी डाइट में बहुत कम फ्लूड ले रहे हैं यानि कि water intake आपका काफी कम है फ्लूड इंटेक काफी कम है तो इसके कार्ड भी constipation की problem आपको develop हो सकती है तीसरा इसका कार्ड होता है कि अगर आपको क्रोनिक लंबे समय से ऐसी कोई disease है जिसके लिए आप medication ले रहे हैं जैसे आप calcium channel ब्रॉकस ले रहे हैं, anti-acid बगएरा ले रहे हैं या फिर कोई diuretics बगएरा ले रहे हैं अगर आपका डेली इटिंग पैटन जो है वो डिस्टर्ब है आप किसी भी टाइम पर खाना खाते हैं तो जिसके बज़ए से आपकी जो इंटिस्टाइन है वो प्रॉपरली फंक्शनिंग में नहीं रहती है इसके काज़ इसके बॉट इसके काण गौंस्तिपेशन की प्रॉप्लम हो सकती है इसके अलावा आप ड्रेब्लर हैं अगर ड्रेबलिग करते रहती है ऐसा कोई जीर कैदा कर ग tim कॉंस्त हस्चन भी आपको रही होता इसके अलाबा आप अगर physical activity काफी कम करते हैं काफी लंबे समय तर ऐसा कोई occupational या आपका कोई ऐसा job है जिसके काण आपको लंबे समय तक बैठे रहना पड़ता है आपकी physical activities अगर कम होती तो इसके काण भी आपको constipation की problem हो सकती है इसके अलाबा अगर आपको किसी भी समय urge होती है इस tool की और आप उस condition को ignore करते है इस tool pass out की urge को अगर आप ignore कर देते हैं तो इस condition में भी आपको constipation आगे जाकर develop हो सकता है तो ये सबी जो main causes होते हैं जो की constipation में ज़्यादा तर देखे जाते हैं जो main cause होते हैं ये सबी जो मैंने आपको बताए इनके काण आपको constipation की problem develop हो सकती है अब जानते हैं हम की constipation की pathophysiology क्या होती है जनरली हमारी body में किस तरह से develop होता है नॉर्मली हम जो भी खाना खाते हैं वो हमारी elementary canal से गुजरता है हमारी आतों में जाता है जब इंटेस्टाइन में जाता है तो वहां पर बहुत सारा जो fluid होता है या जो water है वो absorb कर लिया जाता है हमारे blood के तरूँ और साथ में जो भी nutrients होते हैं वो हमारे blood के तरूँ absorb कर लिया जाते हैं जो भी base material रहता है वो हमारे intestine के तरूँ deficate हो जाता है एकस्पेल आउट या बाहर कर दिया जाता है लेकिन बहुत सारी ऐसी conditions होती है या तो कुछ pathological cause होते है फिज जरूरत से बहुत जादा हमारे जो आते हैं जो हमारे blood vessels है वो बहुत जादा absorb कर लेते हैं तो इस condition में क्या होता है कि जो grace product बसता है ने जो stool बसता है वो काफी hard हो जाता है उस पानी की कमी के काण काफी dry हो जाता है और जैसे पास आउट करने में काफी difficulties होती है तो इस तरह ऐसे जो pathophysiologically constipation हमारी body में develop होता है अब बात करते हैं दोस्तों इसके management के बारे में कि घर पे आप अपनी dietary habits को कैसे change करके constipation की problem से आराम पा सकते हैं सबसे पहले अगर आप बहुत जादा dairy product लेते हैं या milk जो से बने items वगेरा आप जादा इस्तिमाल करते हैं दूस से ब आपको water intake बहुत जादा करना चाहिए क्योंकि जितना जादा fluid diet लेंगे liquid अपनी diet मेरेड करेंगे तो आपको constipation में उतनी जतेजी से आराम मिलेगा तो ये सबी चीजे आप अपनी diet में शामिल करें इसके रहावा आप fiber rich diet को इस्तिमाल कर सकते हैं इसके लिए आप खानी के अपनी diet में salad को इस्तिमाल कर सकते हैं salad में आप खीरा ले सकते हैं या आप टमेटो ले सकते हैं या आप आउनियंस वग्यरा इस्तिमाल करें इसके बाद अगर आप खाना लेंगे तो ये एक प्रकार का फाइवर्स बल्क हमारी इंटेस्टाइन में डैबलब करता है जिसके अगर आप इस इटिंग पैटन को अपनी डैली हैविट्स में शामिल कर लेते हैं तो आपकी कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम काफी हद तक कम हो जाएगी इसके अलाबा दोस्तों फाइबर रिच डाइट में फुछ फूट्स को एड़ कर सकते हैं जैसे आप बनाना को या अपनी डाइट में एड़ करें तो यह फाइवर्स का अच्छा सोर्स है इसके अलाबा पका हुआ पपीता भी इस्तिमाल कर सकते हैं यह भी बहुत अच्छा लेक्जर टिप का गाम करते हैं आपकी कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम में काफी हद तक आराम देते हैं तो इस कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम में काफी तेजी से रिलीफ मिलेगा और आप इनके साथ कुछ हुमेपेथिक मेडिसिन का भी इस्तिमाल करेंगे जो मैं आप बताने जा रहे हैं तो आपको कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम पूरी तरह से क्यों हो जाएगी आप आई जा करके अपनी कॉंस्टिपेशन की प्रॉब्लम को कंप्लीट क्यूर कर सकते हैं सबसे पहली मेडिसिन है दोस्तों हाइडस्टिस कैने डेंसिस यह मदर टिंग्चर जो है हुमेपेथि में इस्तिपेशन के लिए बहुत बहुत ही जादा एफेक्टिव मेडिसिन है इसके मधर टिंग्चर जिसका पिक्चर मेंने स्क्रीन में लगाया हूँ आप इन तीन मधर टिंग्चर को ले जीए और चोंथा जो मदर टिंग्चर है वह है आपका चाईन ओफिछesta अनेलिस अजो वाट्र कर सकते हैं इनको सबी को एक साथ मिक्स कर सकते हैं यह बड़ी बॉटल तो 15-15 ml भी आप किसी बड़ी कांच की बॉटल में आप मिक्स करके इन सभी को बरावर मात्रा में एड़ कर लीजिए तो इस तरह से आपको इन सभी मेडिसिन को मिक्स करना है अब बात कर लेते हैं कि यह सभी मदर टिंग्चर जो हैं हाइडस्टिस कैने इंसे सेनना मदर टिं यह एवन क्रोनिक और एक्ट्व दोनों तरह के अच्छी मेडिसिन है यह मदर टिंग्चर आपके को इसके अगर आपको पेट में काफी हैवी मैसूस होता है आपको इंटेस्टाइन की मसल में काफी बीकनेस लगती है रेक्टल वाल आपको प्रोलेफ्स की प्राबलम होती ह या रेक्टल मसल आपकी काफी जाधा बीक है या डाइस्टीब मसल बीक होने के कराण आपका जो खाना है वो साही तरीके से डाइज़स्ट नहीं होता या फिर आपका पैरस्ल righteous मूमेंट भी काफी । या फिर आतों में काफी पुरानी सो ज़गाईन है तो हाई डाइस्ट की प्रॉब्लम है पैरसलिटिक मुव्मेंट अगर प्रॉपर नहीं है इवन हार्ड और बहुत जादा नौटी स्टूल होता है और कॉंस्टिपेशन के कारण आपको बहुत जादा डिसकंफर्ट फील होता है तो यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है तीसरी जो मेडिसिन है दोस्तों वह है रेटेनिया मदर टिंचर अगर आपको बहुत जादा ब्लॉटिंग फील होता है पेड काफी फूला फूला लगता है और आपका जो कॉंस्टिपेशन के कारण गैस पास आउट करने में आपको काफी डिफिकल्टीज हो रही है अब्डुमन एकदम डिस् चाइना ओफिस अनलिस जो मदर टिंचर है वह आपके ओवर वीकनेस को भी कबर करता है इसके अलाब है अगर आपको पेट में काफी भारी मैसूस होता है इवन आपके पूरे पेट में एसा लगता है कि आपको बहुत जादा गैस भरी हुई है यानि काफी डिसकमफर्ट अ कर्दिशन करती है या फिर आपको काफी ज्यादा बॉकनेस फील होती है तो उन सभी प्रॉब्लम को मेडिसीं कबर करती है ओबर और आली कॉंसिपेशन और दिसकमफर्ट की सारी प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छी दबा होती है तो आप इस तरीके से इंचारों मदर ट किस तरीके से आप को इन मेडिसिन का सेवन करना है तो इसके लिए आप डेली अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम होती है कि आपका सुबह सुबह पेड साफ नहीं होता है तो आप इसको सुबह उठते ही इस्तिमाल कर सकते हैं इसको आप 15-15 बूंद आप दिन में 3 बार इस्तिमाल इसको दीन में 3 बार आपको प्रियोग करना है आप देखेंगे कि पहले दिन से ही आपको काफी अच्छी रिजल्ट मिलेंगे इसके अराबा आप 8-10 दिन इनको लगतार इस्तिमाल करें आप देखेंगे कि आपकी जो वाविल मॉमेंट है वो एकदम रेगलर हो जाएगा आ आपके इसके प्रॉबलम में भी 8-10 दिन में काफी अच्छी रिजल्ट मिलेंगे अगर आपको बहुत अच्छी रिजल्ट मिलते हैं तो आप एक मेन इस मेडिकेशन को फॉलो करें आप देखेंगे कि आपकी इसके प्रॉबलम पर्मनेटली क्योर हो जाएगी और इससे आजखे वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें मिलते हैं नेक् की साथ तब तक की लिए बाइ बाइ थेंक्स पर वाचिंग